ICSE Class-10 2023 के मैथमेटिक्स के एग्जामिनेशन में 16 मार्क्स के एमसीक्यूज को किस तरह से विद इन पीरियड मीन 16 मिनट में आप 16 एमसीक्यूज को विथ प्रोसेस सॉल्व कर सकते हैं, सुपर फास्ट ट्रिक मैं बताने जा रहा हूं। और इनको यूज करने का मतलब है कि आपके एमसीक्यूज में 100% करेक्ट आंसर आएंगे। करना क्या है, सबसे पहली बात की ध्यान रखनी है कि A B C D four option वाले एमसीक्यूज में कभी भी ऑप्शन दो बार से ज़्यादा रिपीट नहीं करते हैं। मतलब कि अगर एक ऑप्शन ए आया तो दूसरा ऑप्शन सी आएगा, यह कहा जाता है। और यदि बी बी है या सी सी है, इस तरह के रेपिटेशन रहते हैं। तो आपको इन बातों को ध्यान रखना है, लगातार तीन ऑप्शन रिपीट नहीं करते हैं। सेकंड पॉइंट है एमसीक्यूज को बनाते समय कि बैंकिंग से वन एमसीक्यूज होंगे, फिर जीएसटी से वन एमसीक्यूज होंगे, क्वाड्रेटिक इक्वेशन से दो एमसीक्यूज, ट्रायंगल से एक एमसीक्यूज है, सर्किल सर्कमफ्रेंस से एक एमसीक्यूज। और इसके अलावे बताया गया है कि आप जो भी चैप्टर देख रहे हैं जैसे कि ट्रिग्नोमेट्रिकल आइडेंटिटीज, उससे भी एक एमसीक्यूज रहेंगे। तो इन एमसीक्यूज को बनाने के लिए मेनली फार्मूला बेस्ड ही एमसीक्यूज पूछे जाने हैं। फार्मूला बेस्ड एमसीक्यूज का मतलब हो गया कि फार्मूला पर डायरेक्ट आधारित या टेक्स्ट बुक में जो भी बॉक्स आइटम या क्यूज करके दी गए दिए गए क्वेश्चंस हैं, क्वेश्चन मार्क वाले क्वेश्चंस हैं या कंसेप्ट बेस्ड क्वेश्चन है, उसी को एमसीक्यूज के रूप में डाला जाएगा। आप सीआईएसई के द्वारा जारी किए गए ऑफिशियल सैंपल पेपर, जिसको स्पेसिमेन पेपर मैथमेटिक्स 2023 को अच्छी तरह से देख लेते हैं तो पता चल जाएगा कि एमसीक्यूज में उन्हीं क्वेश्चन को दिया गया है जो कि कंपीट या कंप्लीट दोनों ही कंटेक्स्ट में एमसीक्यूज होंगे और ये एमसीक्यूज फार्मूला पर या कंसेप्ट पर आधारित होंगे। कंग्रुएंसी हो गया, सिमिलैरिटीज हो गया, इसके थ्योरम हो गए, एग्जाम्स हैं या फिर प्रूवन एग्जाम्पल या जो सॉल्व्ड एग्जाम्पल है उसके आधारित एमसीक्यूज रहते हैं। अब इन एमसीक्यूज को सॉल्व करने के तीन तरीके हैं। सबसे पहली बात कि आप सारे क्वेश्चन के आंसर को नोट डाउन कर लीजिए, जितने भी सम को सॉल्व किया है उनको अच्छी तरह से रिपीट कर लीजिए। फॉर्मूला, थ्योरम, एग्जाम्स या एक्टिविटीज जो भी ICSE Class-10 में दिए गए हैं, चाहे आप आर एस अग्रवाल की बुक को बना रहे हैं, एन एस अग्रवाल साहब की बुक को बनाए हो या आर डी शर्मा की, या आप अपने टेक्स्ट बुक को, याद रखने हैं। ICSE Class-10 2023 के एमसीक्यूज Mathematics Paper में यह बताया गया है कि यह इन टेक्स्ट और कॉम्प्लेक्स कभी नहीं होंगे 16 मार्क्स के। यहाँ पर एक और जो सबसे इंपॉर्टेंट बात बताई जा रही है कि इन एमसीक्यूज को प्रत्येक चैप्टर के बिगिनिंग में चैप्टर के डिस्क्रिप्शन जैसे GST, what is GST, banking, what is banking, और इसी तरह से क्वाड्रेटिक इक्वेशन के formula a x square plus b x plus c equal zero where D equals B square minus four A C, और उसके आपको अल्फा एंड बीटा निकालने हैं, minus B plus minus root two under D by two A. तो इस तरह के हैं। या फिर कंग्रुएंसी सॉरी सिमिलैरिटीज में A A A S S S पर आधारित एमसीक्यूज को ही दिए जाने की 100% पॉसिबिलिटीज इसलिए भी बताई गई है कि सीआईएसई ने अपने लेटेस्ट सेमिनार में कहा था कि मैथ के एमसीक्यूज या साइंस के एमसीक्यूज जो कि फिजिक्स में पूछे भी गए हैं, पूरी तरह से टेक्स्ट के उन फंडामेंटल रूट्स पर है जो कि सीआईएसई चाहता है कि क्लास टेंथ के स्टूडेंट अच्छी तरह से पढ़ें। तो आप formula based concept based question को अच्छी तरह से रिपीट कर लें और आपके एमसीक्यूज सॉल्व हो गए। एमसीक्यूज में हमेशा याद रखने हैं कि डी का रेपिटेशन कभी नहीं होता है, मतलब डी लगातार तीन बार नहीं होगा या ए का रेपिटेशन लगातार तीन बार नहीं होगा। चूंकि आपने देखा था सेमेस्टर वन 2022 ICSE Class-10 के मैथमेटिक्स में यही हुआ था, और साइंस के जितने भी एग्जामिनेशन हुए या फिर आप फिजिक्स के एग्जामिनेशन देख लीजिए तो उसमें एमसीक्यूज को कुछ इसी पैटर्न पर अभी तक CISCE, ISC 2023 and ICSE 2023 के जितने भी पेपर हो चुके हैं उसमें इस सेट किया है, तो इसमें भी इसी तरह से सेट करेगी। मुझे आशा ही नहीं, विश्वास है कि आप इस तरह से बहुत अच्छी तरीके से अपने एमसीक्यूज 16 आउट ऑफ 16 मार्क्स प्राप्त कर लेंगे। अभी भी जो पॉइंट बताए गए हैं कि सभी तरह के इंपॉर्टेंट फार्मूला को, फैक्ट्स को, कंसेप्ट को दोहरा लीजिए और इनसे ही क्वेश्चन रहेंगे, डिफिकल्ट क्वेश्चन कोई नहीं रहेगा। ड्राइविएशन बेस्ड एमसीक्यूज 1 या 2 मैक्सिमम होंगे। तो इतनी बड़ी जानकारी के लिए इस वीडियो को लाइक करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बाय फॉर नाउ।